रूस यूक्रेन का युद्ध। पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, गुड मॉर्निंग। ये तो ऑलमोस्ट अब डेली का अब हो गया है काम कि आपसे हमें अपडेट लेना ही पड़ता है एवरी मॉर्निंग।
बिल्कुल। एब्सोल्युटली।
तो जरा बताइए अब क्या-क्या नए बयानबाजी होती हुई दिख रही है, क्या कंसर्न्स निकल रहे हैं?
नेहा, दो हफ्ते हो गए हैं इस युद्ध को और फाइनली दो हफ्तों के बाद एक ऐसा संकेत आया है जिससे शायद आप ये तनाव कम होने की बातचीत कर सकते हैं। अब ऐसा संकेत आया है, इस पर अब रिएक्शन क्या होता है ये देखना जरूरी है। आ, कल यूक्रेन के राष्ट्रपति एबीसी नेटवर्क को एक इंटरव्यू दे रहे थे और उन्होंने उसमें उन्होंने कहा कि अब हमें नेटो की मेंबरशिप नहीं चाहिए। हमें दिख रहा है कि नेटो हमें सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है, जो हम मांग रहे हैं नेटो से वो दे नहीं रहा है। तो अब हमें क्लियर समझ में आ गया है कि नेटो हमारी मदद नहीं करेगा, इसलिए हम नेटो की मेंबरशिप नहीं चाहते हैं। और ये बहुत ही सिग्निफिकेंट बयान है क्योंकि आपको मालूम होगा जब हमने बात करी रशिया के चार प्रस्ताव की, उसमें से सबसे बड़ा प्रस्ताव यही था कि यूक्रेन कमिट करे कि वो न्यूट्रल रहने वाला है, वो नेटो को ज्वाइन नहीं करेगा। और अगर यूक्रेन के राष्ट्रपति ये बात कह रहे हैं तो ये डेफिनेटली एक अच्छा संकेत है जिससे थोड़ी राहत आ सकती है। तो इंडिकेशन दिया है उन्होंने, ये भी कहा है कि वो क्राइमिया और बाकी जो सारे मुद्दे हैं उस पर भी बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तो अगर इस पर और आगे डेवलपमेंट होता है तो डेफिनेटली एक पॉजिटिव है। पिछले तीन दिनों से हम देख रहे हैं रोज एक सीज फायर विंडो होती है कुछ एरियाज में सिविलियन इवैक्यूएशन के लिए। आज भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ये हो सकता है, तो उस पर भी हमारी नजर रहेगी। बट डेफिनेटली एक पॉजिटिव संकेत फाइनली आफ्टर टू वीक्स ये आते हुए दिखा है नेटो पर, जो यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कहा है। इसके अलावा कई सारे और डेवलपमेंट्स हुए हैं। एक तो यूएस और यूके, इन्होंने कमिट कर दिया है कि अब हम रशिया के ऑयल इंपोर्ट्स रोकेंगे। यूएस कह रहा है कि ऑलमोस्ट ऑन इमीडिएट बेसिस ये रोकने वाले हैं। हालांकि इसका मैं इंपैक्ट पूरी तरह समझ नहीं पा रहा हूं क्योंकि सिर्फ यूएस का तीन परसेंट ऑयल रशिया से आता है, तो सिग्निफिकेंट इंपैक्ट नहीं होगा, बट डेफिनेटली एक स्टेटमेंट है। यूके ने भी कहा है कि इस साल के अंत तक रशिया के ऑयल इंपोर्ट्स को रोक दिया जाएगा। In fact oil and gas imports पर रोक लगाने की बात कर रहे हैं। गैस थोड़ा और मुश्किल होगा, पर ऑयल इंपोर्ट्स पर रोक की ये बात कर ही रहे हैं। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि बाकी के ईयू के देश फिलहाल इसके हित में नहीं है, तो वहां पर रशिया के ऑयल एंड गैस इंपोर्ट्स चलते ही रहेंगे। और कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आए हैं। पोलैंड कह रहा है, पोलैंड नेटो मेंबर है, और पोलैंड कह रहा है कि अगर यूक्रेन को हमारे विमान चाहिए अपने डिफेंस के लिए तो हम उन्हें यूएस को पहले ट्रांसफर करेंगे और फिर यूएस अगर चाहे तो वो इन्हें यूक्रेन को दे सकता है। हम डायरेक्टली यूक्रेन को नहीं देंगे, पर यूएस के जरिए हम यूक्रेन को देने को तैयार हैं। अब ये काफी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होगा, इस पर यूएस ने कहा है कि वो सोच विचार करके वापस आएंगे। तो देखते हैं ये डेवलपमेंट कैसे डेवलप होता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज आई है, रशिया ने फॉरेन करेंसी सेल पर बैन लगा दिया है, यानी कि अगर आप रशिया के नागरिक हैं तो आप फॉरेन करेंसी को देश के बाहर जाने नहीं दे सकते हैं। काफी सारे स्ट्रिक्ट और लिमिट्स उन्होंने लगा दिए हैं। कुछ और एक्सपोर्ट्स पर भी रशिया बात कर रहा है कि शायद रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। जो जो कमोडिटी का उतार चढ़ाव है वो बना रहेगा।
बट डेफिनेटली जो सबसे बड़ी खबर यही है कि यूक्रेन के राष्ट्रपति ने एक संकेत दिया है कि शायद इस तनाव को कम करने के लिए एक कदम उठाया जा सकता है।
दीपांशु, शायद यही कारण है कि हम देख रहे हैं कि कॉशियसली ही सही, लेकिन आज Global Markets है वो थोड़ा चढ़ने की कोशिश यहाँ कर रहे हैं।
एब्सोल्युटली, डेफिनेटली,
चलिए, ये दो, ये जो चीजें आपने बताई थोड़ी सी पॉजिटिव है, एक अच्छे डेवलपमेंट की तरफ इशारा कर रही है, तो जरा बताइए कि क्या कुछ हुआ है ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स में आज, कैसे संकेत हैं, ऑफ कोर्स कमोडिटी मार्केट उसकी चाल कैसी है?
बिल्कुल। तो जो ये स्टेटमेंट आया उसकी वजह से ग्लोबल बाजार का मूड थोड़ा सुधरते हुए हम देख रहे हैं। sgx nifty हल्की बढ़त दिखा रहे हैं, बाकी के एशिया के बाजार भी अच्छी मूव दिखा रहे हैं। इनफैक्ट अब देखिए sgx Nifty पॉजिटिवली रिएक्ट भी आपको करते हुए दिख रहा है। SouthKorea के बाजार बंद है जैसा आप बता रही थी। डाउ में कल काफी उतार चढ़ाव हुआ है। आपको याद होगा जब भारतीय बाजार भी कल trade कर रहे थे तो डाउ फ्यूचर्स काफी उतार चढ़ाव के साथ trade कर रहे थे और शाम को भी इनका सेशन वैसे ही रहा। आ, करीब आधा परसेंट एक सौ पिचासी अंक गिरकर डाउ बंद हुआ। बढ़त तो नहीं आती हुई देखी। SNP500 पर ज्यादा गिरावट थी, 0.7% नीचे था। nasdaq भी एक चौथाई परसेंट नीचे फिसला है। पर एक अच्छी बात है जो कल हमने भारतीय बाजारों में भी देखा, ब्रॉडर मार्केट्स में एक बड़ी रैली थी यूएस मार्केट्स में और Russell2000 जो उनका स्मॉल कैप इंडेक्स है वो आधे परसेंट से ज्यादा ऊपर बंद हुआ है। तो वहां पर आपने थोड़ा एक्शन बनते हुए देखा है। बॉन्ड यील्ड ये वापस उछलकर 1.86% के पर आ गई, तो बाजार के लिए उतनी अच्छी खबर नहीं है, पर जिस तरह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है संकेत पूरे हैं कि रेट हाइक्स यूएस में आने वाले हैं। एनर्जी शेयर्स में तेजी बरकरार है जो हम देख ही रहे हैं। अब ये जो यूएस यूके इंपोर्ट्स पर रोक लगाने की बात कर रहे हैं उससे भी एनर्जी मार्केट्स में थोड़ा आपने और उछाल आते हुए देखा है। यूएस में जो पंप लेवल फ्यूल प्राइसेस हैं वो रिकॉर्ड हाई स्तर पर हैं, जिसकी वजह से हमने देखा कि जो उनके एनर्जी शेयर्स हैं उसमें बड़ी खरीदारी रही। पर सरप्राइजिंगली कल यूएस एयरलाइंस भी आपको गिरने के बाद वापस तेजी में आती दिखी। तो कहीं ना कहीं अब बाजार इस कमोडिटी रैली को प्राइस इन करने के लिए तैयार होते हुए दिख रहा है। यूरोप के बाजारों में कल मजबूत रिकवरी आपने देखी है। इनफैक्ट यूके के बाजार तो पॉजिटिव बंद होते हुए दिखे हैं। बाकी जो फ्रांस और जर्मनी के बाजार हैं वो भी निचले स्तरों से अच्छे रिकवर हुए। और कच्चे तेल में जैसा आप बता रही थी 130 डॉलर पर है Brent अभी भी, तो तेजी बरकरार है। हालांकि अब देखते हैं कि क्या यहां से और थोड़ा कूल ऑफ आएगा या नहीं। सोना भी हमने देखा काफी बड़ी उछाल के साथ है। इनफैक्ट सोना अपने रिकॉर्ड स्तर से ज्यादा दूर नहीं है, तो आज के Trading सेशन में यहां पर भी आपको रखनी है नजर।
बिल्कुल, कमोडिटी के।